नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। दोस्तों, आप सभी का आपके अपने चैनल में एक बार फिर से बहुत स्वागत है और आपका बहुत आभार है। भोलेनाथ की कृपा पाने के लिए आपको प्रतिदिन या सप्ताह में किसी एक दिन इन पांच चीज़ों में से कोई एक चीज़ ज़रूर चढ़ाएं। वो पांच चीज़ें कौन सी हैं जिन्हें चढ़ाने से भोलेनाथ बिल्कुल प्रसन्न होंगे? आप बेलपत्र तो चढ़ाते होंगे, घी, दूध, दही, ये सब चीज़ें सामान्य तो चढ़ाते होंगे, लेकिन स्पेशल पांच चीज़ें जिनको चढ़ाने से भोलेनाथ प्रसन्न होते हैं, आज इस वीडियो के माध्यम से आप जान लीजिए। आपकी कोई भी मनोकामना हो, जो मनोकामना आपकी पूर्ण नहीं हो रही है, वो सभी मनोकामना भगवान भोलेनाथ बहुत जल्दी इन चीज़ों को चढ़ाने से प्रसन्न होते हैं। क्योंकि भोलेनाथ से बड़ा दानी इस दुनिया में कोई है नहीं, और खासकर आपकी राशि के जातकों को बहुत ज़्यादा भोलेनाथ की कृपा होती है। और अगर आप इन पांच वस्तुओं को जो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, इन्हें चढ़ाएंगे विधि विधान के साथ में, आपकी हर मनोकामना, चाहे आपका विवाह नहीं हो रहा, चाहे आपका व्यापार नहीं चल रहा, घर में सुख शांति नहीं है, घर में किसी ने कुछ करवा रखा है, या जितनी सारी परेशानियों से आप जूझ रहे हैं, उन परेशानियों से आप बहुत आसानी से बाहर आ जाएंगे। दोस्तों, मेरा ये दावा है, मेरा ये वादा है, आप बस सिर्फ इन उपायों को अपने जीवन में अपनाएं। अगर मैं उपाय आपको उन बताने से पहले एक छोटा सा निवेदन है कि चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ सब्सक्राइब करें। वो इसलिए सब्सक्राइब करें ताकि आपको आपकी कुंडली से जुड़े हुए, आपके ज्योतिष से जुड़े हुए, आपकी राशि से जुड़े हुए बहुत अच्छे अच्छे वीडियो इस चैनल के माध्यम से हमेशा मिलते रहें। और अगर अपनी कुंडली का विश्लेषण आप हमसे करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर नंबर चल ही रहा है, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं। उसका फीस, उसका शुल्क लागू है। दोस्तों, अब आते हैं सबसे पहली और मुख्य बात पर कि आपको सबसे पहली चीज़ क्या चढ़ानी है। आपको प्रत्येक शुक्रवार, कोई सा भी शुक्रवार हो, और चाहे तो आप हफ्ते के सात दिन चढ़ा सकते हैं, लेकिन मैं आपसे कोशिश करके कि आप सात दिन तो चढ़ाएं, लेकिन शुक्रवार को बाबा भोलेनाथ को जल से अभिषेक करें, तांबे के लोटे में जल रहे अभिषेक करें और अभिषेक के बाद में आप इत्र लगाएं। गुलाब का इत्र अगर मिले तो बहुत ही अच्छी बात है, केवड़ा का मत लगाना, केवड़ा को छोड़कर किसी भी अच्छी खुशबू का इत्र बाबा भोलेनाथ को आपको लगाना है। हर शुक्रवार तो लगाएं इसे, अगर आप सात दिन बिजी बहुत शेड्यूल अगर आपका, तो एक दिन तो लगाएं इसे। जैसे आप शुक्रवार को इत्र लगाएंगे, आपका शुक्र मजबूत होगा, और जहाँ शुक्र मजबूत होगा घर में सुख शांति और समृद्धि स्वाभाविक रूप से आएगी। ये बहुत प्रैक्टिकल तौर पर चीज़ें हुई हुई है। दूसरा, अब हर सोमवार के दिन, सोमवार जो दिन होता है, सोमवार या किसी भी सप्ताह के दिन में कम से कम चार या पांच थालियाँ पूरी परोस ले और बाबा भोलेनाथ को चढ़ाएं। और उन पांच थालियों को भोलेनाथ को जो भोजन हमने चढ़ाया है, भगवान को चढ़ाने के बाद उस प्रसाद को कहीं भी अपने परिजनों में, दोस्तों में, गरीबों में, जिसमें भी बांटना हो वो बांट दे। ऐसा कम से कम आप तीन बार ज़रूर करें। इसके अलावा तीसरा और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि बाबा भोलेनाथ पर जलाधारी लगाए। जहाँ पर मंदिरों में जलाधारी नहीं है वहाँ जलाधारी जरूर लगाए। जहाँ नाग नहीं है शिवलिंग के ऊपर वहाँ नाग भगवान लगाए। जहाँ शिव परिवार नहीं है, सिर्फ भोलेनाथ है, वहाँ शिव परिवार की स्थापना करें। ओम नमः शिवाय।